यदि आपको diabetes हो जाती है और diabetes में भी एक confusion पैदा हो जाता है type 1 या type 2 यदि हम आईरवेद में देखते हैं type 1 diabetes जिसमें insulin बिल्कुल नहीं बन पा रही है और आपको बाहर से insulin लेनी पड़ती है type 2 diabetes जिसमें insulin बन तो रही है लेकिन उसकी उपयोगी ता नहीं है वो उपयोग में शरीर उसको नहीं ले पा रहा है क्योंकि insulin की quality अच्छी नहीं बन पा रही है पैंक्रियाज जो है वो अच्छी quality की insulin क्रियेट नहीं कर पा रहा है तो आपको करना क्या है आईरुवेद में इन दोनों टाइप की diabetes की एक ही चिकित्सा है आपके पैंक्रियाज को एक्टिवेट करना आपके पैंक्रियाज की जो beta cells है उनको वापस पुन है एक्टिवेट के जा सकता है वो अपने कारिय प्रणाली में वापस ठीक से आ जाए इसके लिए आईरुवेद में कई तरह की ओषदियां है गिलोए है गुडमार है कुटकी चिरायता मकोई भूमियावला पुनर्णवा यह तमाम तरह की जो ऐसी ओषदियां है आईरुवेद में जो रिश्यों ने खोजी है हमारे रिश्यों ने बहुत बड़ी रिसर्च किये और बताया कि डायबेटीज कोई रोग ही नहीं है देखिए आज डायबेटीज को लेकर पूरा विश्यों में अहाकार मची हुई हर व्यक्ति डायबेटीज से पीड़ी थो रहा है भारत में भी बहुत तेजी से फैलती जा रही हर तीसरे व्यक्ति को डायबेटीज है तो इसका उपचार आप अईरुवेद में इन सारे गुनवत्ता युक्त ओश्यों का जो रिश्यों ने बताई है उनका इदियाव इस्वास से उप्योग करेंगे तो वास्तों में आपकी डायबेटीज ठीक होगी आपकी इ इसमें जिसकी कीमत हमने केवल सवरुपी रखी है धर्मार्त सुल्क सेवार्त सुल्क हमने ले रही है इसमें ताकि व्यक्ति आय्रुवेद पर आए और डाइबेटीज से मुक्ति पा सके जो डाइबेटीज आज अपना सिकार बनाती जा रही है जो इंसुलीन लेते हैं जिनको टाइफ वन डाइबेटीज आप कह रही है इंसुलीन के लिए यह हमारी भावित शुद्शिला जीत है इस पाउडर के साथ में इसका भी दो-दो बू आपको छुटकारा दे सकती हैं दोनों तरह से आप स्वस्त हो सकते हैं आप निरोग हो सकते हैं और केवल डाइबेटीज ही नहीं डाइबेटीज के जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं किड्नी पर लीवर पर आपके इंटस्टाइन पर आपके हाट पर उन तमाम तरह की जो कॉम बैटे हैं कि diabetes हो गई अब ठीक नहीं होगी पूरे जीवन दवाई खानी पड़ेगी जीवन छोटा पर जाता है दवाई नहीं कम होती तो आप आयरवेद में आएंगे मातर तीन से चार महीने में ही आपको बहुत बड़ा लाब हो जाता है आपकी दवाईयां छुड़ जाती एक बार विश्वास करके आप आयरवेद को अपनाओ आयरवेद है तो सब कुछ संभव है इस बात को आप सीख लें इस बात को आप अपने जीवन में उतार लें रिश्यों ने जो आयरवेद पर जो रिसर्च की वह वास्ताव में हम लोगों के लिए बहुत बड़ा सोभा अगय की बात है गोरानुमित करने वाली बात है तो आप सब आयरवेद को अपनाओ और अपने आपको निरोग बनाओ